दोस्तों अगर आप भी इंस्टाग्राम का रील्स आप अपनी चैनल पर अपलोड करते हैं और आप सोचते हैं कि हमारा चैनल जो है मोनेटाइजेशन इनेबल होगा या फिर नहीं होगा, यानी कि हम अपनी चैनल से जो है अर्निंग कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, तो आप इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इंस्टाग्राम में भाई का बहुत सारे भाई का मैसेज आया कि भाई इंस्टाग्राम के रील्स जो है हम अपनी चैनल पर अपलोड करते हैं तो क्या हमारा चैनल जो है मोनेटाइज होगा या फिर नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों जब हम इंस्टाग्राम के रील्स अपने चैनल पर अपलोड करते हैं तो सारा का सारा वीडियोस पर जो है कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, आपको पता होगा दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इंस्टाग्राम का शॉर्ट जब वीडियोस होते हैं, रील्स होते हैं, तो क्योंकि ऑडियो किसी और का होता है, मटेरियल किसी और का होता है, इसलिए हमारा चैनल पर जो है सारे के सारे वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। अगर आप भी अपने चैनल पर जो है इंस्टाग्राम के रील्स डालते हैं या फिर किसी अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से शॉर्ट वीडियोस को उठा करके आप अपने चैनल पर डाल देते हैं और आपके मन में कुछ ऐसा डाउट है कि हमारा चैनल जो है मोनेटाइजेशन इनेबल होगा या फिर नहीं होगा, हम अपनी चैनल से अर्निंग कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, तो आप इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिएगा। क्योंकि दोस्तों मैं आज इसी तरह बात करने वाला हूं इस वीडियो में। वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिए। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप जान लीजिए कि मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Aman ron2। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा दोस्तों यूट्यूब के क्राइटेरियाज के बारे में दोस्तों, जैसे कि 1000 सब्सक्राइबर आज 4000 घंटा के वॉच टाइम। हालांकि यूट्यूब के नए नए अपडेट्स में ये भी बताया है दोस्तों कि टू स्टेप वेरिफिकेशन भी ऑन करना पड़ता है। हालांकि दोस्तों लेकिन मेन मुद्दा होता है यह दोस्तों कि 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटा के वॉच टाइम। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपके चैनल पर रील्स वाली वीडियोस है तो आपके चैनल से जो है ये दोनों क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाएंगे, यानी कि आपके चैनल के वीडियो जो है वायरल भी हो जाएंगे दोस्तों, यानी कि उस वीडियो से आपके चैनल पर सब्सक्राइबर भी आ जाएंगे, 4000 घंटा के वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाएंगे दोस्तों। लेकिन दोस्तों जब आप अपने चैनल के अंडर रिव्यू में भेजते हैं मोनेटाइज के लिए, तो आपका जो है यूट्यूब आपके वीडियोस को चेक करते हैं दोस्तों, यानी कि दोस्तों आपके वीडियोस को मोस्ट पॉपुलर वीडियोस को देखते हैं और दोस्तों आपके सारे सारे वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम होता है दोस्तों। यानी कि हालांकि दोस्तों एक आध वीडियोस पर नहीं आता, लेकिन ज्यादातर इस तरह के वीडियोस, रील्स वाले वीडियोस पर जो है कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। और दोस्तों यूट्यूब आपके मोस्ट पॉपुलर वीडियोस को चेक करेंगे दोस्तों, तो उस समय आपके वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम होंगे दोस्तों, यानी कि ज्यादातर वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम होंगे आपके चैनल पर। फिर दोस्तों आपका चैनल जो है मोनेटाइज नहीं होगा दोस्तों। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस तरह आपके चैनल जो है रीयूज कंटेंट पर आ जाता है दोस्तों। हालांकि दोस्तों आपके चैनल अगर मोनेटाइज भी हो जाता है, मोनेटाइज आपके चैनल किसी तरह हो भी जाता है इस तरह के चैनल, फिर आप अपने चैनल से अर्निंग नहीं कर पाइएगा दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इस तरह का जो चैनल होता है रीयूज कंटेंट पर आ जाता है दोस्तों। रीयूज कंटेंट जरा सा मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो है गूगल एडवर्ड का एक पॉलिसी है, यानी कि गूगल एडसेंस का एक पॉलिसी है दोस्तों। जैसे कि आपको पता होगा कि हम अपने वीडियो से तभी अर्निंग कर पाते हैं जब हमारे वीडियोस पर एड चलते हैं, यानी कि दोस्तों हमारे वीडियोस पर एड चलते हैं, फिर उस एड से जो है हमें पैसा देते हैं दोस्तों, गूगल एडसेंस में एड होते हैं, आपको पता होगा दोस्तों। लेकिन दोस्तों के चैनल के वीडियोस रीयूज कंटेंट होंगे तो फिर आपके जो है एडसेंस जो है आपके वीडियोस पर एड नहीं चलाएंगे दोस्तों। एड नहीं चलेंगे तो हमारे चैनल के वीडियो से अर्निंग नहीं होगी दोस्तों तो क्या फ़ायदा है ऐसा वीडियोस अपलोड करके। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपके चैनल जो है रीयूज कंटेंट पर इस तरह के चैनल आ जाता है। ज़्यादातर जो है आपके Channel Monitize ही नहीं होंगे दोस्तों। अगर किसी तरह मोनेटाइज हो जाता है तो आपके चैनल पर एड नहीं चलेंगे दोस्तों, क्योंकि रीयूज कंटेंट पर इस तरह के जो है वीडियोस आ जाते हैं। और आपको पता होगा दोस्तों रीयूज कंटेंट जो है गूगल एडसेंस का एक पॉलिसी है। उम्मीद है कि दोस्तों आप समझ गए होंगे दोस्तों कि इस तरह के चैनल अपलोड करने से हमारा Channel Monitize होगा या फिर नहीं होगा, यानी कि हमारा चैनल अगर मोनेटाइज हो भी जाता है तो हम अपने चैनल से अर्निंग कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे। उम्मीद है कि दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। चैनल में अगर पहली बार आए हैं और इसी तरह के वीडियोस और भी देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब से जुड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियोस हमेशा इस चैनल पर मिलते रहता है। सारी वीडियोस देखने के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह कंटेंट वीडियोज लेके, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।